अस्सलाम guys, this is Shoaib Manzoor back again with another video. और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोई भी फाइल जो है अपने कंप्यूटर में डाउनलोड किए बगैर जो है हम डायरेक्ट जो है उसको क्लाउड स्टोरेज के ऊपर किस तरीके से अपलोड कर सकते हैं। इसकी एग्जांपल ये है कि लाइक एक फ़ाइल जो है वो आपको डाउनलोड करनी है और उसका जो है आप चाहते हैं कि मैं अपने Google Drive के अंदर सेव कर लूँ या गूगल फ़ोटोज़ के अंदर सेव कर लूँ या ड्रॉप बॉक्स के अंदर सेव कर लूँ या वन ड्राइव के अंदर जो है वो सेव कर लूँ, तो वो आप किस तरीके से कर सकते हैं। लाइक अगर आप अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करते हैं और आपका इंटरनेट कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा स्लो है तो आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो फेस करने को मिलती है। या फिर अगर आप बात कर लें कि आपका इंटरनेट कनेक्शन तो फास्ट है, लेकिन अगर आपने जो है लाइक जोंग वालों से इंटरनेट लिया हुआ है, सेवेंटी फाइव जी बी का पैकेज लिया हुआ है, जैज़ वालों से लिया हुआ है, तो उसके ऊपर क्या मसला आता है कि जितनी बड़ी जो है वो आप फाइल डाउनलोड करते जाते हैं और उसको अपलोड करते हैं तो उतना इंटरनेट जो है आपका यूज़ होता जाता है और वो आपका माइनस होना स्टार्ट हो जाता है। तो इन सब चीज़ों से बचने के लिए अगर आप ये चाहते हैं कि एक फ़ाइल जो है उसको मैं अपने कंप्यूटर में डाउनलोड किए बगैर ही अपने मर्ज़ी से एक क्लाउड सर्वर के ऊपर अपलोड कर दूं और मुझे अपने कंप्यूटर में भी डाउनलोड ना करना पड़े, तो मीन्स के एक सर्वर से उठाकर दूसरे सर्वर पर चला जाए, बीच में मेरे कंप्यूटर पर वो चीज़ ना आए, तो ये आप किस तरीके से कर सकते हैं। इसके लिए जी हम अपने सिस्टम की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि ये हम आ, पूरा सारा प्रोसेस जो है वो किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आपने सबसे पहले जो है एक वेबसाइट है जिसका नाम जो है मल्टी क्लाउड के नाम से जो है वो वेबसाइट है। आपने मल्टी क्लाउड डॉट कॉम को जो है वो ओपन कर लेना है और यहाँ पर साइन अप के बटन पर आपने क्लिक कर लेना है। तो सिंपल आपने अपना जो है यूज़र नेम पासवर्ड पुट करना है और यहाँ पर जो है आपने ईमेल आपको एक आएगी वेरिफिकेशन की, वो ईमेल वेरीफाई करेंगे, आपका अकाउंट जो है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है आपको थर्टी जी बी की जो है वो डाटा ट्रांसफ़र की स्टोरेज दी जाती है। आप तीस जी बी तक जो है वो एक सर्वर से उठाकर दूसरे सर्वर पर जो है वो डायरेक्ट अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर दिया गया Google Drive, OneDrive, Dropbox, Mega, Google Photos, G Suite, F T P और काफ़ी सारे जो है बॉक्स के नाम से। तो ये काफ़ी सारे जो है ड्राइव मीडिया फायर भी जो है इसके अंदर मौजूद है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है अपना जो Google Drive का अकाउंट यहाँ पर मैंने अपना एक ओपन किया हुआ है, सबसे पहले इसको जो है हम लिंक करेंगे मल्टी क्लाउड के साथ और फिर जो है हम फाइल देखते हैं कैसे हम डायरेक्ट जो है इसी के अंदर अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपने ऐड क्लाउड ड्राइव करना है और यहाँ पर मैं Google Drive सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर नेक्स्ट करता हूँ, यहाँ पर नाम आपने सेलेक्ट कर लेना है और सिंपल जो है आपने यहाँ पर ऐड के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मैं अपना अकाउंट चूज़ करूँगा और चूज़ करने के बाद मैं इसको अलाउ कर दूँगा।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिर्फ एक ही फोल्डर बना हुआ है और कोई भी चीज़ यहाँ पर इस अकाउंट के अंदर अपलोड नहीं की गई। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो एक फ़ोल्डर और एक फ़ाइल है वो भी यहाँ पर आ गई है। तो इसका मेन मतलब ये है कि ये Google Drive जो है ना वो साथ में लिंक हो चुकी है। तो हम चाहते हैं कि हम Shoaib Manzoor वाला फ़ोल्डर जो कि एम्प्टी है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो इसके अंदर एक फ़ाइल अपलोड करें। इसके लिए सबसे पहले मैंने क्या किया है, मैं WordPress dot O R G के ऊपर आया हूँ और स्लैश डाउनलोड मैंने ओपन किया गया है। मैं चाहता हूँ कि वर्डप्रेस की जो ज़िप फाइल है जिसको हम डाउनलोड करते हैं, मैं इसको डायरेक्ट जो है ना इस ज़िप फाइल को अपलोड करना चाहता हूँ अपनी Google Drive में बगैर अपने कंप्यूटर में डाउनलोड किए। सिंपल क्या करूँगा, अपलोड के बटन पर क्लिक करूँगा, अपलोड यूआरएल के बटन पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर आप यूआरएल दे दूँगा और यहाँ पर ओके का बटन जस्ट प्रेस करूँगा और आपकी फ़ाइल जो है वो अपलोड डायरेक्ट जो है वो हो जाएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर टास्क मैनेजर में चले जाएंगे, यूआरएल टास्क, टास्क के अंदर जो है वो चले जाएंगे। यहाँ पर ये बता रहा है कि ये फ़ाइल जो है वो अपलोड हो चुकी है। यहाँ पर इसका जो है वो यूआरएल भी दे रहा है, यहाँ पर हम यूआरएल पेस्ट करते हैं तो ये यू तो वही यूआरएल जो है हमारे पास आ रहा है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, क्लाउड एक्सप्लोरर के नाम पर आ, के अंदर चले जाएंगे और यहाँ पर हमारी Google Drive, यहाँ पर Shoaib Manzoor, यहाँ पर इसको रिफ़्रेश कर लेते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह फ़ाइल जो है वो आ चुकी है, ठीक है। और इसको भी रिफ़्रेश करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर भी फ़ाइल जो है वो शो हो जाएगी। तो ये देख सकते हैं आप Shoaib Manzoor वाले फ़ोल्डर के अंदर हम आए हैं और ये वाली फ़ाइल जो है डायरेक्ट अपलोड हो गई है। तो यहाँ पर जी आप थर्टी जी बी तक जो है ना फ़ाइल्स को जो है वो ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा आप करना चाहते हैं लाइक वन फिफ्टी जी बी तक, तो आप इनकी सर्विसेज जो है वो आप परचेज़ भी कर सकते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि आपका एक तो टाइम बच गया, दूसरा आपका इंटरनेट बच गया और एक फास्ट स्पीड के साथ जो है एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर जो है वो डाटा अपलोड हो गया। इसके अलावा मज़े की चीज़ बताता हूँ आपको कि अगर आपके पास लाइक एक Google Drive के ऊपर एक फ़ाइल पड़ी हुई है, आप दूसरी Google Drive लाइक या Google Drive हो जाए या वन ड्राइव हो जाए उस पर अपलोड करना चाहते हैं, तो आपको सिंपल क्या करना है, दोनों को जो है यहाँ पर आपने लिंक कर लेना है। और जैसे कि मैंने यहाँ पर दोनों को लिंक कर लिया, एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ। और यहाँ पर Google Drive के अंदर आना है तो ये फाइल सिर्फ आपने कॉपी करनी है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आपने वन ड्राइव दी होगी जो भी, उसके अंदर जाकर वो वाली फाइल जो है पेस्ट कर दें तो ये क्या करेगा, ये प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा। एक सर्वर से दूसरे सर्वर पर जो है वो फाइल अपलोड होना जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो Shoaib Manzoor को इजाज़त दें, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो ट्यूटोरियल में। ऐसे मज़ीद जो है अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए जो है मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।